ओम नमः शिवाय। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि सावन का महीना आने वाला है। यह महीना अन्य महीनों से काफ़ी पवित्र होता है पवित्र माना गया है। इस सावन के सोमवार में तन मन से और धन से पूजा की जाती है। भगवान शिव को प्रसन्न किया जाता है। और अगर कुंवारी कन्याएँ मन से पूजा करके कुछ भी मांगे, मन चाह पर मांग मांग सकती हैं या अन्य कोई चीज़ मांग सकती हैं भोलेनाथ से तो वो उनको अवश्य मिलेगा। तो इस सावन के सोमवार में पूजा कैसे करें? तो उसके लिए सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि पूजा कैसे कर, किया जाता है सावन के सोमवार में। तो सबसे पहले स्नान आदि करके आप वस्त्र धारण करके आसन बिछाइए। आसन आ, पूजा आसन बिछा के ही करनी चाहिए। आसन बिछा के शिवलिंग को सामने रख के 108 बेलपत्र रख के 108 बेलपत्र जो कि बेलपत्र आपस में तीन यानी तीन पत्तियां होनी चाहिए ऐसे बेलपत्र आप, आपको लेने होंगे वो भी 108। उसके बाद उन तीनों पत्तियों पे ओम नमः शिवाय लिख के आपको मंत्रों का उच्चारण करके शिवलिंग पे चढ़ाना है। शिवलिंग पे चढ़ाते समय इस मंत्र का उच्चारण करें। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मोक्षीय मामृतात्। इस मंत्र का जाप आप 108 बार बेलपत्र को चढ़ाते समय बोलेंगे। इससे आपको बहुत ही अच्छा फल, शुभ फल मिलेगा। कुंवारी कन्याएं इसे मनचाहा व्रत वर पाने के लिए ये पूजा कर सकती हैं। पूजा स्टार्ट करने से पहले आप शिवलिंग को पंचामृत से आप स्नान कराएंगे। उसमें गंगा जल, दूध, दही, शहद ये मिश्रण करके आप शिवलिंग को पहले स्नान कराएंगे, भस्म आदि लगाएंगे, दूर्वा चढ़ाएंगे, आप बेलपत्र चढ़ाएंगे, धतूरा चढ़ाएंगे, इससे आप पूजा करेंगे। और बेलपत्र, हर एक बेलपत्र को चढ़ाते समय आप उस मंत्र का जाप करेंगे जो मैंने अभी बताया। और बेलपत्र ऐसा होना चाहिए जो कटा फिटा ना हो और जो बेलपत्र है वो तीनों पत्तियां आपस में जुड़ी होनी चाहिए। ऐसा पत्र आपको 108 बेलपत्र लेना है। मैं मंत्र का फिर से उच्चारण कर रही हूँ। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मोक्षीय मामृतात्।
मित्रों, अगर आप पाँच सावन का सोमवार पूरे तन मन धन से और इस विधि विधान से, पूरे विधि विधान से पूजा करते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा, बहुत ही शुभ फल मिलेगा। आपकी सारी मनोकामनाएँ पूरी होंगी, आपके दुखों का निवारण होगा। मित्रों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you so much for watching this video. आप सभी को सावन के महीने की ढेरों सारी शुभकामनाएँ। भगवान भोले की कृपा आप सभी पे हमेशा बनी रहे। Thank you.